Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है भारत is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे pakistan की मशहूर पत्रकार Nimra Ahmed को, जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की बेटी हिंदुस्तानी शेरनी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी, जो कि ना सिर्फ बात करेंगी अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में, बल्कि बात करेंगी मजहब में हो रही कुप्रथाओं के बारे में। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
हम भारत और pakistan के मुसलमान पर, भारत और pakistan का मुसलमान अपने आप में ये दम भरता है और सर्टिफिकेट लेकर के चलता है कि वो सबसे बड़ा मुसलमान है और सबसे पुख्ता मुसलमान है। तो अगर भारत और pakistan का मुसलमान सबसे बड़ा मुसलमान और सबसे पुख्ता मुसलमान होता तो वो कभी भी बैंक में पैसा नहीं रखता, वो कभी भी डॉक्टर के पास जाकर के इलाज नहीं कराता, वो कभी भी ऑर्गन अगर उसका कुछ खराब हो जाता तो वो डोनेट नहीं, वो लेता नहीं, क्योंकि हमारे में ऑर्गन डोनेशन जो है वो हराम है। यूट्यूब का पैसा तारिक जमील और तारिक मसूद नहीं कमा रहे होते, है ना। अगर अल्लाह पर इनको बहुत भरोसा होता और अल्लाह की जात पर ही इनको भरोसा होता तो क्या आपके pakistan में तारिक मसूद और तारिक जमील 22-22 और 25-25 सिक्योरिटी लेकर घूम रहा होता? जिस मौलाना के हाथ में तस्बीह दाना है, जिस मौलाना के जुबान पर तमाम आयतें रटी हुई हैं, उसको अल्लाह पे भरोसा नहीं है, उसको pakistan की सरकार के सिक्योरिटी पर भरोसा है, गनमैन पर भरोसा है। ये कैसी बात है भाई? मैं तो अल्लाह भरोसे चलती हूँ, मेरे पास तो कोई सिक्योरिटी नहीं है, मैं तो छुट्टे सांड की तरह चलती हूँ, मुझे तो कोई दिक्कत नहीं होती है। और मैं इतनी ब्लेस्ड हूँ, इतनी इतनी किस्मत की चौड़ी हूँ मैं कि भगवान राम का आशीर्वाद, सनातन धर्म के भाइयों का आशीर्वाद और अल्लाह तबारक ताला का भी हाथ है मेरे सर पर। बहुत सारी घटनाएं दुर्घटनाएं मेरे साथ होती हैं, लेकिन जो बुरा करता है फिर वो उसके साथ इतना बुरा होता है अल्लाह के रहम और करम से और भगवान राम की कृपा से कि वो बेचारा घर से बेघर हो जाता है, शहर बदर हो जाता है, अपने आप को छुपाना स्टार्ट कर देता है, नेपाल भाग जाता है और अफगानिस्तान भाग जाता है, और मैं यहीं पर बैठी हूँ, मैं यहीं पर बैठी हूँ। तो मुझे ऐसा लगता है कि बहुत बड़ा रिफॉर्मेशन है निमरा, बहुत बड़ा रिफॉर्मेशन है। और देखो, हम बचपन से निमरा एक चीज सुनते आए हैं कि जब तक बच्चा रोता नहीं है ना, माँ छाती से दूध भी नहीं लगाती है। बच्चा जब चिल्लाता है, रोता है, तब माँ मदर फीड कराती है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरह से भारत में एकमात्र मुस्लिम औरत होकर के मैं इतना रिफॉर्मेशन ला सकती हूँ, मुसलमान बेटियों के मुंह में आवाज दे सकती हूँ, मुसलमान बेटियों के गले में एक बहुत बड़ी चीख दे सकती हूँ कि नाजिया जी बोल रही हैं, हम भी बोलेंगे भाई, हम भी अपने अपने अधिकार के लिए लड़ेंगे। उसी तरीके से आप लोग pakistan में रिफॉर्मेशन ला सकती हैं। और अब तो आप देखिए, मुसलमान चाहे जितना भी अरब को डिफेम कर ले, हज करने तो वो अरब ही जाएगा, उम्रा करने तो वो अरब ही जाएगा।
बिल्कुल।
अपने 5 अरकान में सबसे अफजल अरकान को पूरा करने के लिए तो वो अरब ही जाएगा।
बिल्कुल।
अभी तुम सोचो रमजान का महीना चल रहा है, इस रमजान के महीने में मुझे लगता है कि जो भी मुकम्मल इस्लाम वाला है और मुकम्मल मुसलमान है, जो मुकम्मल अपने आप को मोमिन और मोमिनात समझता और समझती है, जो मुकम्मल अपने आप को अशरफुल मखलूकात समझता है, जो मुकम्मल अपने आप को सुन्नत रसूल पे चलने वाला समझता है, मुझे लगता है 5 वक्त की नमाज में हम दुआ मांग रहे हैं कि आने वाला साल हम हज कर लें। हम तो दुआ मांग रहे हैं क्योंकि हमारी जिंदगी का खास मकसद हज करना होता है और हम हज कर लेते हैं तो हम अपने आप को बहुत खुशनसीब समझते हैं।
बिल्कुल।
तो जो अरब जहां पर हमारी जिंदगी का खास मकसद पूरा होता है, हमारा सबसे वैल्यूबल इंपॉर्टेंट अरकान पूरा होता है, वो अरब अब अपनी बेटियों को ऐसा रख रहा है। So why not Nimra और नाजिया? क्यों? और देखिए, कपड़ों से आप किसी को जस्टिफाई नहीं कर सकते, कपड़ों से आप किसी के कैरेक्टर को साबित नहीं कर सकते। अगर निमरा वेस्टर्न पहन रही है, नाजिया छोटे कपड़े पहन रही है, it's not mean के नाजिया कहीं पर भी खोल देगी।
बिल्कुल।
अरे सबसे ज्यादा
एग्जैक्टली।
छुप करके और ढक करके तो पहले जमाने में तवाइफें रहा करती थी, जो मुजरा किया करती थी, पर उनको तो आज भी लोग तवाइफ ही बोलते हैं ना। तो कपड़ों से आप किसी के कैरेक्टर को जस्टिफाई कर ही नहीं सकते हैं, बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। And I think Nimra, go on, go with the flow. मैं तो आपको सजेशन दे रही हूँ, go with the flow, live your life, अपनी जिंदगी जियो। और जैसे मैं जी रही हूँ, मुझे आज कोई ये बोलता है कि इतना बड़ा चेहरा है, इतना रिनाउंड फेस है और आप एयरपोर्ट पे जीन्स पहन करके चले जाती है, क्यों ना जाऊं? मेरा क्लेवेज तो नहीं दिख रहा होता है, मेरा शरीर तो नहीं दिख रहा होता है, मैं रिवीलिंग कपड़े तो नहीं पहनती हूँ, मैं वेस्टर्न पहनती हूँ, पर ऐसे वेस्टर्न पहनती हूँ जो ढके छुपे होते हैं। और मैं इस बात का भी दावा नहीं दूंगी कि मैंने कभी छोटे कपड़े पहने ही नहीं है, मैंने पहने हैं भाई। मैं बहुत क्रिस्टल क्लियर हमेशा बात करती हूँ, मैंने छोटे कपड़े पहने हैं, लेकिन जब मैं माँ बनी, मेरा बेटा बड़ा हुआ, तो मुझे ऐसा लगा कि नहीं, अब मुझे माँ के तरीके से रहना चाहिए ताकि मेरा बेटा जवान हो रहा है तो उसकी नजरें नीची नहीं होनी चाहिए। तो उसके लिए मैंने अपने आप को बहुत मॉडिफाई किया, बहुत चेंज किया कि नहीं, वो बेटा अब बड़ा हो रहा है, वो 13 साल का हो गया, टीनेज में चला गया है। सो I think कि सऊदी अरबिया ने बहुत बड़ा डिसीजन लिया है और अपने कंट्री को रिफॉर्म करने के लिए एक बहुत उम्दा, एक बहुत महत्वपूर्ण, एक बहुत वैल्यूएबल और एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप उन्होंने उठाया है कि अब अरब की बेटियां हमें बहुत स्टाइलिश, बहुत मॉडर्नाइज, बहुत वोकल हमें दिखाई देगी। और मैं MBS को सैल्यूट करती हूँ कि उन्होंने बिना परवाह किए कि अब वोटिंग होगी, अब वो किंग बनेंगे और पता नहीं क्या होगा, पर जिस तरह से पब्लिक सपोर्ट उनको अरब में मिल रहा है, जनता और युवा उनको सपोर्ट कर रहे हैं। आप सोच के रखो कि जिस तरह से भारत में मोदी जी को कोई 100 साल भी छोड़ना नहीं चाह रहा है, उसी तरीके से अरब कंट्री में MBS को कोई 100 साल भी छोड़ना नहीं चाहेगा। अभी हालिया में आप देखो निमरा, रमजान जैसे ही हुआ, MBS ने एक ऐलान किया कि भाई मस्जिदों में किसी भी तरीके की कोई भी अफ्तार पार्टी नहीं होगी। उससे 2 साल पहले MBS ने ऐलान किया था लाउड स्पीकर में अजान नहीं होगी। उससे पहले MBS ने ऐलान किया था रोड पर तुम लोग नमाज नहीं पढ़ोगे। अब इसको भारत और pakistan तो सबसे ज्यादा प्रदर्शन किया था और पूरा ला इलाहा का झंडा वंडा लेकर के निकल गया था अरब के खिलाफ। अब मैं इसको जस्टिफाई कर देती हूँ कि हर वो मुसलमान MBS का विरोध कर रहा है जिसने कुरान ही नहीं पढ़ा है। ये मैं बड़ी जिम्मेदारी और दावे के साथ कह रही हूँ, जिसने कुरान पढ़ा नहीं है और जो मुसलमान कुरान नहीं मानता है वो MBS का विरोध कर रहा है। अब पहली बात कि जो लोग रोड पर नमाज पढ़ते हैं, क्या वो इस बात का प्रूफ दे सकते हैं कि ये वो रोड नापाक नहीं था? उस रोड पे थूक या गलाजत या सारी चीजें, चप्पल पहनकर आना जाना नहीं हुआ था? हम मुसल्ला किसी नापाक जगह पे बिछा ही नहीं सकते, और रोड पे तो लोग चप्पल पहन करके आते जाते हैं। जो स्ट्रीट के जो शौचालय होते हैं, लोग उसके अंदर भी जाते हैं, मूतते हकते हैं और फिर रोड पे चलते हैं और उस पे ये मुसल्ला बिछा देते हैं। तो ये तो जाली मुसलमान हुए ना जो रोड पे नमाज पढ़ते हैं। अब आती है दूसरी बात कि क्या लाउड स्पीकर प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में था? क्या अजान लाउड स्पीकर पर होती थी? नहीं होती थी।
नहीं।
हमारे हुजूर, हमारे प्यारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो गारे हिरा में नमाज पढ़ा करते थे। आप रोड पे दिखा करके किसको पढ़ रहे हैं, किसको बता रहे हैं कि आप मुसलमान हैं? और मुसलमान होना कोई बड़ी बात तो नहीं है। मुसलमान माँ बाप के वजह से पैदा होने से वो बच्चा मुसलमान ही होगा, इसमें कोई तीर मारने वाली बात तो नहीं है। तो कुरान अगर कोई पढ़ा है सही से और इस्लाम वाकई में सही से मानता है तो वो रोड पे नमाज पढ़ ही नहीं सकता है। वो लाउड स्पीकर के लिए कि लाउड स्पीकर पर ही अज़ान होनी चाहिए, उसके लिए वो कोई प्रदर्शन कर ही नहीं सकता है। अब आती है इफ्तार की बात। देखो, मुझे ऐसा लगता है कि जजिया, ज़कात, फितरा, भीख, ये सारी चीजें उनके लिए हैं जो घर से बाहर निकल करके अपनी आबरू को बचाने के लिए नहीं मांग पाते हैं, उनके लिए है।
जो नाड़ा कस करके और माथे पर टोपी पहन करके और जिहादन की तरह काला काला टेंट का हिजाब पहन करके ये लोग जो मंदिर के सामने या मस्जिद के सामने बैठ जाते हैं मांगने के लिए, ये तो बेशर्म लोग हैं, इनको क्यों दिया जाएगा, ये मेहनत क्यों नहीं कर सकते? जिस तरह से अल्लाह तबारक ताला ने हमें दो हाथ दिया है, दो पैर दिया है, अकल दिया है, समझ दिया है, जुबान दिया है, कान दिया है, नाक दिया है, आंख दिया है, उसी तरीके से आपके pakistan से जो लोग भीख मांगने के लिए टूरिस्ट वीजा पर जाते हैं उनको भी दिया है, तो क्यों नहीं कमा सकते हो तुम, मेहनत करके कमा लो। हाँ, जो लोग माजूर हैं, जो लोग अनाथ हैं, जिनके माँ बाप नहीं है, जो लोग डिसेबल हैं, जो लोग मेंटली चैलेंज्ड हैं, हम उनको देंगे पैसे, हम ये जजिया, ये फितरा, ये ज़कात हम उन तक पहुंचाएंगे। अब ये लंबा लंबा दस्तरखान जो है, मुर्ग मुसल्लम और पूरा का पूरा बिरयानी का देग और पूरा का पूरा जो मटन का कबाब जो बनता है और जो तोड़ा जाता है, भैया क्या लंगर खाना खोले हो, अय्याशी करने का क्या लंगर खाना खोले हो।
सही कहा।
तो मुझे ऐसा लगता है कि अरब एक ऐसा देश है जो कट्टर मुसलमान है, जिसने बताया है भारत और pakistan के मुसलमानों पे जोरदार तमाचा मारा है अरब ने कि भैया चल, हम तो कुरान से चल रहे हैं, हम तो सुन्नत के रसूल से चल रहे हैं, तुम झांक लो अपने गिरेबान में कि तुम किससे चल रहे हो, तुम जिन्ना के मुस्लिम लीग से चल रहे हो कि जिन्ना और फॉरेन और अंग्रेजों के बनाए हुए शरिया से चल रहे हो, या भारत के चिटिंगबाज मुसलमानों से चल रहे हो जिनका अता पता ही कुछ नहीं है, जो अपनी चार पुश्त के बारे में बता भी नहीं पाएगा कि चार पुश्त से पहले वो मुसलमान था भी कि नहीं था या सनातनी ही था। तो यह अरब ने भारत और pakistan को एक मतलब इंटीमेशन दे दिया है कि भैया हम तो कट्टर मुसलमान हैं, तुम ये लोग जाली मुसलमान हो, अपना देख लो। सो बहुत अच्छे से जस्टिफाई किया है MBS ने, and this is a very good step, I really appreciate. और मुझे ऐसा लगता है कि अब आप लोगों को भी एकदम झंडा गाड़ देना चाहिए, आप लोगों को भी मैदान में उतर जाना चाहिए, क्योंकि धीरे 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 रिफॉर्म करने के लिए ना बेबी स्टेप लेना बहुत जरूरी है। आज आप लोग बाहर निकलते हो, पब्लिक रिएक्शन लेते हो, आप लोग थोड़े बहुत हल्के फुल्के वेस्टर्न आउटफिट्स भी पहनते हो, आप थोड़ा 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 और बड़ा बड़ा स्टेप लो अपने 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 लीगल राइट के लिए, आप थोड़े बड़े बड़े स्टेप।
बिल्कुल।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा, जहां पे नाज़िया खान जी ने अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में बात की और खासकर भारत और pakistan के जो शांति दूत हैं उनको भी आड़े हाथों लिया। और एक बात नाज़िया खान जी ने बहुत ही खूबसूरत की कि उनके ऊपर भगवान राम का आशीर्वाद है और हिंदू भाइयों का साथ है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी दमदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।